नमस्कार मित्रों, क्रांति समर्पण ट्रस्ट प्रस्तुत निरामय स्वास्थ्य का प्राकृतिक राजमार्ग, यह ऑडियो बुक भाग दो, उपविभाग एक बी में आपका स्वागत है। आज का विषय है श्वसन का सत्य। यह हम प्राण नियंत्रण यह भाग के अंतर्गत समझ रहे हैं। मित्रों, मानव यह परमात्मा का दिया हुआ भोजन नकारता है और स्वयं अपना भोजन मन और इंद्रियों के लालच में अलग अलग संस्कार करके खा रहा है। मानव का उद्देश्य सिर्फ़ स्वाद है, स्वास्थ्य का कुछ भी हो जाए। जो मानवीय भोजन है, सिर्फ़ मन और इंद्रियों का भोजन है, क्योंकि प्राकृतिक भोजन आग के ऊपर पकाने के कारण वो जो ज़िंदा भोजन है, वह मृत भोजन हो जाता है। प्रकृति ने जो भोजन में सारे विटामिन, मिनरल और शरीर की अत्यावश्यक दवा यह आग के ऊपर पकाने के कारण नष्ट हो जाती है। जीभ और मन के कारण स्वाद के लिए ज़्यादा भोजन मानव कर रहा है, ज़्यादा कैलोरी के कारण कारण वज़न और बीमारियाँ बढ़ते ही जा रही है। जीवन के परिश्रम नष्ट हो गए हैं और खाने का दर्जा बढ़ गया है। इसके कारण शरीर असंतुलित हो रहा है। जीभ और मन की लालच के कारण कारण सत्य को स्वीकार नहीं कर रहा है और अपने ही बनाए जाल में मकड़ी की तरह अटक जाता है और मृत्यु को प्राप्त हो जाता है। यही आज के मानव का सत्य है। यह सत्य के ऊपर गंभीरता से विचार करें। इसका आसान तरीका है, प्रकृति के सत्य को स्वीकार करें और परमात्मा को समर्पित होकर जिए। यह न करने के कारण मानव का जीवन असहज हुआ है। फिर वह वह जिम में जाता है, अन्न पचा, पचाने हेतु पाँच पाँच दस दस किलोमीटर चल रहा है, कष्ट करके जो कमा रहा है वह हॉस्पिटल और डॉक्टर को दे रहा है, आंधी दौड़ में दौड़ रहा है, वह वह भी पता नहीं कि वह क्यों दौड़ रहा है, दूसरे दौड़ रहे हैं उसके लिए वह भी दौड़ रहा है। मित्रों, इसलिए प्रथम थोड़ा रुको, जीवन की सत्य की खोज करो। तो आज श्वसन का सत्य समझते हैं। श्वसन यह क्रिया प्रयास रहित है। इसके लिए हमें स्वयं कुछ करना करना पड़ता नहीं है। यह एक आत्मसंचरित क्रिया है, मतलब मतलब परमात्मा संचरित क्रिया है।
श्वसन से ही शरीर को ऑक्सीजन मिलता है। बिना ऑक्सीजन तीन सेकंड भी हम ज़िंदा रहना संभव नहीं है। आप आप बिना भोजन 45 से 60 दिन रह सकते हैं, बिना पानी चार से पाँच दिन जीवित रह सकते हैं, मगर बिना ऑक्सीजन एक मिनट भी जीवित नहीं रह सकते। परमात्मा की सिस्टम देखे, हम नाक से श्वास लेते हैं, फेफड़े में श्वास भरते हैं, हवा में 78 परसेंट नाइट्रोजन होता है, यह वापस भेजा जाता है और ऑक्सीजन ही लिया जाता है। पूरे शरीर से अशुद्ध रक्त और कार्बन डाइऑक्साइड हृदय में आता है, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर फेंका जाता है, फिर यह अशुद्ध रक्त में ऑक्सीजन मिलाया जाता है और वह रक्त हमारे शरीर के सर से लेके, सर से लेके पाँव के तलों तक पहुंचाता है। हमारे शरीर में तीन सौ बहत्तर खरब सेल सेल मतलब पेशी है। यह पेशी में ग्लूकोज और ऑक्सीजन का मेल होकर ऊर्जा का निर्माण होता है। यह ऊर्जा के कारण ही हम कार्य कर सकते हैं और ज़िंदा है। एक सत्य आप सभी को पता है, एक श्वास बाहर आता है और और अंदर जाता ही नहीं तो हमें मृत घोषित किया जाता है। एक बार मृत घोषित होने के बाद वहाँ ही हम पड़ा, पड़े रहते हैं। मानव के पास ऑक्सीजन सिलेंडर है, मेडिकल साइंस है, पूरा विज्ञान मिलकर भी मृत शरीर को जीवित नहीं कर सकता। कितना भी बड़ा राजा हो, करोड़पति हो, अब्जोपति, पूरी संपत्ति भी डाव पर लगाता है तो भी मृत शरीर को जीवित नहीं कर सकता। विज्ञान और पैसा मिलकर क्यों नहीं कर सकते? हवा भी हवा भी है, ऑक्सीजन भी है और यह यह मरा हुआ शरीर भी मौजूद है। तो होता क्या है? हमारे पूरे ब्रह्मांड को और मानव देहों को, जीव सृष्टि को, जीव सृष्टि को परमात्मा का ही आधार है। सिर्फ़ परमात्मा का आधार निकल जाता है और वह दूसरा कोई दे नहीं सकता। यह परमात्मा के रहस्य को समझे। मित्रों, इसलिए कहा जाता है, मित्रों, जन्म और मृत्यु मानव के हाथ में नहीं है और जो जन्म और मृत्यु के बीच में जो जीवन है, यह मानव के हाथ में कैसा हो सकता है? जीवन यह परमात्मा का अमृतमय महासागर का बहाव है, उसके विपरीत कोई नहीं जा सकता। इसलिए परमात्मा की सत्ता के ऊपर विश्वास करो, परमात्मा को सम्मुख हो जाए और परमात्मिक प्रवाह में बहते जाओ। हर परिस्थिति को स्वीकार करो, दुख में सम सम हो जाओ, वह भी एक प्रवाह का हिस्सा मानो और ध्यान रखो, सिर्फ़ कम कर्म करना हमारे अधिकार में है, उसका फल आपके हाथ में नहीं है। इसके लिए मान लो मैं करता नहीं हूँ, मैं शरीर भी नहीं हूँ और मैं मन भी नहीं हूँ।
सत्य यही है, हमारा कुछ भी नहीं है। आपने जो भयंकर मैं खड़ा किया है, यह अहंकार को त्यागो, यह सब दुखों का कारण है और इसके कारण ही आपका जी-, जीवन असहज है और यह असहजता के कारण ही हमारे श्वसन पर परिणाम हुआ है। हमारे श्वास शॉलो ब्रीदिंग मतलब मंद हो गए हैं, सिर्फ छाती तक ही चल रहे हैं, नाभि तक नहीं चल पा रहे हैं। श्वास का सत्य यह है, श्वास, श्वास नाभि से चलना चाहिए। एक बच्चा जन्म लेता है, बचपन से वह एकदम सहजता से जीता है। आप सोए हुए बच्चे का निरीक्षण करें, उसका श्वास नाभि से चलता है क्योंकि वह सहज है और सारी जीव सृष्टि के प्राणी सहजता से ही जी रहे हैं। और मानव यह अपने मैं के कारण परमात्मिक सत्ता के प्रवाह के साथ ना चलकर विरुद्ध दिशा में तैरने का प्रयास, प्र-, प्रयास ही असहजता है। यह परमात्मा के जीव सृष्टि में किसी को श्वसन को नियंत्रण मतलब प्राणायाम की जरूरत नहीं है। मानव भी इसमें एक प्राणी है, मानव को ही क्यों योग, योग और प्राणायाम करना पड़ता है? आपके सामने परमात्मिक सत्य यह है, आप सहज हो जाओ। सहज होना मतलब क्या करना? कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ जीव के सम्मुख नहीं, किसी सदगुरु के सम्मुख नहीं, हमें सम्मुख होना है अजन्मा, अविनाशी, सर्वव्यापी, स्थिर, निर्लेप, निर्मोही परमात्मा के सामने वह आपको समर्पित होना है। जो परमात्मा आपके अंदर और बाहर कण-कण में बसा है। तैतीस कोटि के चक्कर में मत पड़ो, सब एक ही है। वह सच्चा सनातन है, उसका कोई धर्म नहीं है। उसकी कृपा सबके ऊपर समान रूप से बह रही है। वह देता नहीं, वो सच्चा दातार है, उसने दे कर रखा है। सिर्फ हम चूक गए हैं, हम ही परमात्मा के विमुख है, हमारा बर्तन ही उल्टा रखा है, यह हमारा दोष है। सिर्फ हमें सम्मुख होना है और इसलिए कोई कर्मकांड या पूजा अर्चा की जरूरत नहीं है। यह सब क्रिया प्रयास रहित है। यह आत्म साधना का मार्ग है जो राह पर कोई गुरु घंटाल और दलाल की जरूरत नहीं है। यह एक आत्मज्ञान का कोई भी मार्गदर्शक आपको आसानी से रास्ता दिखा सकता है। जैसे ही आप परमात्मा के सम्मुख होते हैं, वैसे ही प्रथम कृपा से आपका जीवन सहज होना शुरू होता है। उसके लिए हंड्रेड परसेंट अशमर, अशर्त समर्पण की जरूरत है। समर्पण का पहला अर्थ है नो कंप्लेंट, किसी से कोई शिकायत नहीं। जो भी परमात्मा के सत्ता में हो रहा है वह सही हो रहा है, उसको ही समर्पण कहते हैं।
परमात्मा निर्भोगी है, इसको कोई भोग लगाने की ज़रूरत नहीं है। जिसका जन्म हुआ है, वह तो भोगी है। आपके भोग से या नामस्मरण से उसको कुछ लेना देना नहीं। आपकी सम्मुख रहने की आदत नहीं है। धीरे धीरे वह बड़ी आसानी से हो जाती है और बिना प्रयास होती है। हम परमात्मा के सेवक है, कोई गुरु नहीं है। हम सिर्फ़ एक छोटे से मार्गदर्शक है, आपको दिशा निर्देश कर सकते हैं। आज भी हम परमात्मा के सम्मुख होने का हंड्रेड परसेंट प्रयास कर रहे हैं। हम भी मुक्ति के मार्ग पर चल रहे हैं। परमात्मा के सम्मुख होकर जीते जी मुक्ति चाहते हैं और मरने के बाद मोक्ष चाहते हैं। दोबारा जन्म लेने की बिल्कुल इच्छा नहीं है। यह शून्य से शून्य की यात्रा से हम बाहर आना चाहते हैं, मगर यह मेरे प्रयास से नहीं, यह परमात्मा की कृपा से ही हो सकता है। इसीलिए 24 बाय सेवन परमात्मा के सम्मुख रहने का प्रयास कर कर रहा हूँ, जिससे परमात्मा की कृपा हो, जीते जी मुक्त और मरने के बाद मोक्ष को प्राप्त करने का प्रयास करता हूँ। मैं भी आ, आपके जैसा एक सामान्य जीव हूँ। यह जो मैं बोल रहा हूँ, लिख रहा हूँ, मैं नहीं हूँ। यह परमात्मा के कृपा से ही कुछ परमात्मिक सत्य, प्रकृति के सत्य आपके सामने रख पा रहा हूँ। मैं सिर्फ़ एक व्यक्ता हूँ। मुझे माध्यम बनाकर यह कार्य हो रहा है। इसमें मेरी अपनी एक पैसे की औकात नहीं है। यह परमात्मा का चमत्कार है। मित्रों, आज यहाँ तक ही। तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे, खुश रहे, आत्म साधना के मार्ग पर अग्रसर होके स्वयं का आत्मकल्याण करे। यही हमारे जीवन का मुख्य उद्देश्य है। धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।